नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Raju Electrical यूट्यूब चैनल पर। हो सके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और जिन भाइयों ने घंटी का बटन नहीं दबाया वो कृपया घंटी का बटन दबा लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे टू वे में। टू वे क्या होता है, टू वे कनेक्शन कैसे किया जाता है और इसका जो बरतों है, यूज है, वो कहाँ कहाँ होता है। टू वे मतलब टू वे कनेक्शन होता है जो वो आम करके एक टू वे स्विच आता है, जो कि जैसे कि जो आम स्विच होता है नॉर्मल, उसमें दो पॉइंट बने होते हैं जहाँ पे वायर हम कसते हैं। लेकिन जो टू वे स्विच होता है तो जो हमारे टू वे स्विच होती है वो होती उसी स्विच के जैसे, बाहर से देखोगे तो उसी स्विच जैसी लगेगी, लेकिन उसमें अंदर में तीन पॉइंट बने होते हैं। जो हमारी आम स्विच है वो जब हम बंद करते हैं तो ये दोनों पॉइंट आपस में कट जाते हैं, जब हम इसे छोड़ते हैं तो ये दोनों पॉइंट आपस में हैं जो शॉर्ट हो जाते हैं। लेकिन टू वे स्विच में जब हम स्विच को बंद करते हैं तो ये और ये पॉइंट सट जाते हैं आपस में, और जब हम स्विच को ऑन करते हैं और तो ये और ये ये ऊपर वाला बीच वाले से सट जाता है। तो इसका मतलब ये दोनों तरफ काम करता है। तो इसकी जो वरतों है, इसकी यूज है, वो कहाँ कहाँ होती है। सबसे पहले तो इसकी यूज है जो सीढ़ी में होती है, जो घर की हमारे सीढ़ी होती है उसमें इसका यूज होता है। उसमें जैसे कि हम नीचे से बल्ब को जला देते हैं और ऊपर से जा कर के बंद कर देते हैं, और ऊपर से जला करके हम नीचे से बंद कर देते हैं। लेकिन आजकल टू वे जो स्विच है इसका जो यूज है वो बाथरूम में, क्योंकि आजकल अटैच बाथरूम बनता है जिसमें एक रूम में दो, दो रूम में एक बाथरूम बना रहता है, तो दोनों तरफ ये स्विच लगी रहती है ताकि जो एक रूम वाला आदमी है तो वो उधर से भी बरतों कर सकता है और दूसरे रूम वाला उधर से भी। तो इसके कनेक्शन दोस्तों टू वे स्विच के दो प्रकार के होते हैं। तो ये हम आपको कनेक्शन के बारे में बताते हैं। तो सबसे पहले तो इसमें टू वे में आपको दो स्विच है जो लगाना है, एक जैसे सीढ़ी के नीचे और एक सीढ़ी के ऊपर। ये देखिए, ये हो गया। और जो बल्ब है आप ये ऊपर में लगा दिया आपने सीढ़ी में, ये जो है बल्ब है जो लगा दिया।
तो अब जो पहला कनेक्शन है उसमें क्या होगा कि आपको दो तार लेके जाना पड़ेगा, जो नीचे बोर्ड है उससे ऊपर जिस पे ऊपर जाकर के जो बोर्ड लगा है जिसमें ऊपर टू वे स्विच है, वहाँ से आपको दो तार है जो वो लेके जाना है। और ऊपर वाले जो बीच वाले में छोड़ करके स्विच के दोनों को ऐसे मिला देना है। ये तार आप जितनी मर्जी लंबी ले सकते हो, 10 मीटर, 20 मीटर, 100 मीटर, ये काम करेगी। तो अब नीचे वाले को हमने दे देना है फेस। फेस दे सकते हो, इन्वर्टर से आपको बल्ब जलाना है तो इस इस जगह आपने इन्वर्टर का वायर लगा देना है। तो अब इसके जो बल्ब का जो एक वायर है इसे हम वहाँ से न्यूट्रल दे देंगे, क्योंकि जो रूम में बल्ब लगा होगा ऊपर पौड़ी में वहाँ न्यूट्रल तो होगा ही। फैन बॉक्स से उठा लेंगे, कहीं से उठा करके न्यूट्रल जोड़ देंगे और इसका एक सिरा हम उसी बोर्ड के टू वे स्विच के बीच में दे देंगे। तो अब ये फुल वर्क करेगा। जब हम यहाँ से जलाएँगे तो बल्ब जल जाएगा, जहाँ जा करके बंद कर देंगे, यहाँ से जला करके यहाँ आकर के बंद कर देंगे। ये बिल्कुल 100% दोस्तों सुरक्षित तरीका है, बिल्कुल। ये अगर आप अच्छी क्वालिटी के जो है स्विच लगाना है, आपने घर की वायरिंग अच्छे से करवानी है, तो आपको इलेक्ट्रिशियन को बोलना है कि ये हमारे को कनेक्शन ये करवाना है। लेकिन ज़्यादातर इलेक्ट्रिशियन इसी तरह है जो कनेक्शन है वो करते हैं। लेकिन एक दूसरा कनेक्शन है जिससे कि बहुत ही बड़ा है जो खतरा हो सकता है उस कनेक्शन को करने से, क्योंकि मेरे साथ ये घटना दो तीन बार हुई है। तो सबसे पहले उसका हम कनेक्शन समझाते हैं, उसके बाद में हम उसके बारे में बताएँगे कि उसमें आपको क्या क्या है। उससे ऐसा भी हो सकता है कि अगर आपके घर में एमसीबी नहीं लगा हुआ तो आपका जो शॉर्ट सर्किट होकर आपकी वायर वगैरह भी जल सकती है, ऐसा कनेक्शन है वो। उस कनेक्शन में दोस्तों ये टू वे स्विच आपने एक नीचे लगा दी और एक टू वे स्विच ऊपर लगा दी, और ये आपका है जो बल्ब है। तो अब तो इलेक्ट्रिशियन क्या करता है, इस स्विच से एक तार ले जा करके बल्ब के एक तरफ दे देता है और इस स्विच से एक तार ले जा करके बल्ब से दूसरे तरफ दे देता है। इसको बल्ब को न्यूट्रल है जो नहीं देता है। तो अब क्या करेगा कि इसमें आपकी एक वायर की है जो वो बचत हो गई, यहाँ से एक ही वायर गई, यहाँ से एक वायर गई। तो इसमें अब क्या करेगा, जो नीचे बोर्ड होगा वहाँ में न्यूट्रल फेस तो होगा ही, तो इस तरफ वो किसी भी तरफ एक तरफ फेस लगा देगा स्विच के और एक तरफ न्यूट्रल, और ऊपर भी जिस बोर्ड में ये स्विच होगी वहाँ न्यूट्रल फेस होगा ही, तो उसमें भी एक तरफ न्यूट्रल लगा देगा है जो, उस तरफ है जो फेस लगा देगा।
तो जो ये तरीका है दोस्तों, ये हंड्रेड परसेंट है जो वो वर्क करता है, लेकिन ये सुरक्षित है जो अगर आप, आपकी समझ में ये सुरक्षित होगा, जो भाई इसको अच्छा मानते हैं, लेकिन हमारी नज़र में ये सुरक्षित तरीका नहीं है। क्योंकि अगर तो आप लगा रहे हो बढ़िया क्वालिटी की स्विच तो तो ये चलेगा अच्छा चलेगा, दस साल भी चल सकता है, बारह साल भी चलता है, लाइफ टाइम भी चल सकता है, इसकी कोई गारंटी नहीं होती है। लेकिन अगर आपने घटिया क्वालिटी की स्विच वगैरह लगाई है तो ये तरीका तो चल जाएगा घटिया क्वालिटी में भी, लेकिन ये नहीं चलेगा। क्योंकि हमने एक बार, पहली पहली बार जब हम कर रहे थे तो इसी तरह कनेक्शन किए, लेकिन कहीं हम देखे इस तरह कनेक्शन को, जो रॉन्ग है बिल्कुल तो हमने ऐसे कर दिया। तो क्या हुआ कि कहीं से स्विच का जो स्प्रिंग है वो टूट गया। कभी दबाते थे तो स्प्रिंग है जो स्विच का टूट करके न्यूट्रल फेस में दोनों में सट गया और इतना ब्लास्ट हुआ कि जो है हमारी तार वगैरह यहाँ से जल गई और जो बोर्ड है आठ, पाँच पाँच का जो आठ मॉड्यूल का बोर्ड लगा हुआ था तो वो बिल्कुल ख़राब हो गया। तो एक बच्चे ने जो स्विच दबाया था तो वो भी डर गया था। तो इसलिए जितने भी भाई हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप कभी भी कनेक्शन करो तो ऐसा कनेक्शन करो, ये कनेक्शन सुरक्षित नहीं है क्योंकि स्विच के दोनों तरफ न्यूट्रल फेस रहेंगे। अगर आप यहाँ इन्वर्टर भी दोगे तो और अगर स्प्रिंग जुड़ गया तो आपका इन्वर्टर है जो ख़राब हो सकता है। तो ये है बिल्कुल गलत कनेक्शन है और ये कनेक्शन है जो सही है। तो वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आगे शेयर कर देना और अगर अच्छी ना लगी हो तो आप डिसलाइक कर सकते हो। और जो मित्र हमारे चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को है जो सब्सक्राइब कर दें। और वीडियो देखने का सभी मित्रों का धन्यवाद। थैंक यू. जय हिंद।